नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel mr Sachin teach में। दोस्तों, आज का प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है और अक्सर परीक्षाओं में पूछा जाता है, तो आप इस प्रश्न को जरूर याद कर लें। प्रश्न है, kshetriya dal aur rashtriy dalon के बीच अंतर लिखिए। तो देखिए दोस्तों, एक तरफ लिख लेना है kshetriya dal और दूसरी तरफ लिख लेना है राष्ट्रीय दल। दोस्तों, ये क्षेत्रीय मुद्दे उठाते हैं, यानी क्षेत्रीय मुद्दे उठाते हैं जैसे सरपंच। ये राष्ट्रीय मुद्दे उठाते हैं जैसे प्रधानमंत्री। क्षेत्रीय दलों में अक्सर किसी एक व्यक्ति या परिवार का प्रभुत्व होता है। राष्ट्रीय दलों पर भी व्यक्ति व परिवारवाद का प्रभाव देखने को मिलता है, लेकिन सभी दलों में ऐसा नहीं होता है। दोस्त देखिए, ये दल क्षेत्रीय स्तर पर कार्य करते हैं, इनका अस्तित्व भी क्षेत्रीय स्तर तक होता है। ये दल पूरे देश में कार्य करते हैं तथा इनका प्रभाव भी पूरे देश में फैला होता है। जब कोई पार्टी राज्य विधान सभा के चुनाव में पड़े कुल मतों का छः फीसदी या उससे अधिक हासिल करती है और है और कम से कम दो सीटों पर जीत दर्ज करती है तो उसे अपने राज्य के राजनीतिक दल के स्वरूप में मान्यता मिल जाती है। वहीं दूसरी दोस्त दूसरी ओर दोस्तों देखिए, अगर कोई आ, कोई दल लोकसभा चुनाव में कुल पड़े कुल वोट अथवा का अथवा चार राज्यों के विधान सभा चुनाव में पड़े कुल पड़े कुल वोटों का छः प्रतिशत प्रतिशत हासिल करता है और लोकसभा में चुनाव में कम से कम चार सीटों पर जीत दर्ज करता है तो उसे राष्ट्रीय दल की मान्यता मिल जाती है। दोस्तों, आपको अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल Mr Sachin teach को सब्सक्राइब जरूर कर लें और घंटी का बेल आइकन दबा दें, जिससे कि हम कोई भी वीडियो बनाएं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।